हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। फिर से एक बार आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में career bhai में। दोस्तों आज हम यहां पर बात कर रहे हैं कि एक software engineer ki salary कितनी होनी चाहिए। तो दोस्तों हमेशा की तरह आपको एक जॉब सर्चिंग वेबसाइट के ऊपर मैं लेके चलूँगा और वहां पर दिखाऊंगा कि अलग-अलग लोकेशन के अनुसार कितनी सैलरी वहां पर ऑफर की जा रही है, क्या उसमें कुछ गिरावट आती है या कुछ बढ़ोतरी आती है लोकेशन के अनुसार, कम से कम कितनी सैलरी ऑफर की जा रही है और ज़्यादा से ज़्यादा कितनी ऑफर की जा रही है, ये सब कुछ हम देखेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और ऐसे ही अगर आपको और वीडियोस देखने हैं software engineer से रिलेटेड, जैसे कि इनकी जॉब डिस्क्रिप्शन क्या होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती हैं और एक software engineer के अंदर कौन से स्किल्स होने चाहिए, तो दोस्तों आप ऊपर आई बटन पे क्लिक कर सकते हैं, मैंने उसके लिए भी वीडियोस बना करके रखे हैं। तो चलिए दोस्तों सीधा चलते हैं मेरे मोबाइल स्क्रीन के ऊपर।
तो ये देखिए दोस्तों, मैंने software engineer job जो है वो Delhi के अंदर सर्च कर लिए हैं। आप यहाँ पर रिक्रूटमेंट्स भी देख सकते हैं। ये देखिए, ये software developer engineer एक ही होता है, मतलब ये चार लाख उनचास हज़ार रुपये से लेकर के सत्रह लाख इक्कीस हज़ार छः सौ चौदह रुपये, यानी कि बहुत लंबी चौड़ी सैलरी यहाँ पर ऑफ़र की गई है। और ये पर ईयरली सैलरी है, तो इसका अगर हम डिवाइडेड बाय ट्वेल्व करें तो यहाँ पर जो अमाउंट आती है वो आती है यहाँ पर कुछ एक लाख, एक लाख तिरतालीस हज़ार चार सौ सड़सठ रुपये। तो टोटल एक लाख तिरतालीस हज़ार चार सौ सड़सठ रुपये यहाँ पर आपको मिल सकते हैं। तो दोस्तों ये पहली ही काफ़ी बड़ी सैलरी हमने देखी है, तकरीबन डेढ़ लाख रुपए तक की सैलरी जो है वो यहाँ पर ये लोग देने के लिए तैयार हैं। तो अब दोस्तों बाकी के भी देख लेते हैं। ये देखिए क्यूए ऑटोमेशन इंजीनियर चाहिए, लेकिन इनको ये देखिए software engineer और एक ये software engineer फ्रेशर इनको चाहिए, लेकिन फ्रेशर को भी आप सैलरी देख सकते हैं sixty thousand rupees a month देने के लिए तैयार हैं। ये देखिए सॉफ्टवेयर टेस्टिंग इंजीनियर तीन लाख पचास हज़ार रुपये तक देने के लिए तैयार हैं और यहाँ पर तीन साल का एक्सपीरियंस इनको चाहिए होगा। ये देखिए ये software engineer अगेन दो लाख रुपए से लेकर के पाँच लाख रुपए तक की सैलरी यहाँ पर पर ईयर देने के लिए तैयार हैं। ये again software engineer front end fresher चाहिए इनको साठ हज़ार रुपये पर मंथ। ये देखिए ये जावा डेवलपर, यानी कि जावा बेसिकली एक कोडिंग लैंग्वेज का नाम है, तो बेसिकली इनको software developer ही चाहिए और सैलरी आप देख सकते हैं दो लाख अड़तालीस हज़ार रुपये से लेकर के बारह लाख पैंतीस हज़ार रुपये तक पर ईयर ये लोग देने के लिए तैयार हैं। ये देखिए hiring for Java developer role, hiring for Java developer role के लिए इनको चाहिए दो लाख चौवालीस हज़ार रुपये से लेकर के बारह लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ रुपये तक की सैलरी ऑफर की गई है पर ईयर। देखिए Software Engineer पैंतीस हज़ार, ये देखिए फुल स्टैक Software Engineer बीस लाख रुपए से लेकर के तेईस लाख रुपए पर ईयर देने के लिए तैयार हैं। अगर हम इसका एक हिसाब लगाने जाएं, इसके पर ईयर, माफ़ कीजिएगा पर मंथ बन जाते हैं एक लाख इक्यानवे हज़ार छः सौ उनहत्तर रुपये। इतनी सैलरी यहाँ पर जो है वो आपको मिल सकती है one lakh ninety one thousand six hundred and sixty nine rupees. तो काफ़ी बड़ी सैलरी है, जो अभी हमने देखी थी उससे भी ज़्यादा ये है सैलरी। ये देखिए ये web designer and software developer सत्रह हज़ार से उनतीस हज़ार पाँच सौ रुपये तक की सैलरी। Software Engineer इनको चाहिए दो लाख चालीस हज़ार रुपये से लेकर के तीन लाख पचास हज़ार तक की सैलरी पर ईयर। ये software developer तीन लाख इक्कीस हज़ार रुपये से लेकर के चौदह लाख चौंसठ हज़ार छः सौ तेरह रुपये पर ईयर देने के लिए तैयार हैं। तो दोस्तों अब खैर हमने Delhi के अंदर के तो देख लिए हैं, अब थोड़ा और अलग लोकेशंस के अंदर चेकआउट करते हैं। सबसे हॉट फेवरेट लोकेशन चलते हैं सबसे पहले बेंगलोर। तो देखिए दोस्तों डेल टेक्नोलॉजीज़ के अंदर इनको चाहिए Software Engineer टू, लेकिन इन्होंने अब तक जो है वो अपनी सैलरी डिस्क्लोज नहीं की है। ये देखिए सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के लिए चाहिए इनको तीन लाख रुपए से लेकर के चार लाख पचास हज़ार रुपये पर ईयर देने के लिए तैयार हैं। और बाकी के आप देख सकते हैं फिलिप्स वगैरह जैसी बड़ी कंपनियाँ हैं, ये रिलायंस जियो जैसी कंपनी है, लेकिन ये कंपनियाँ क्या करती हैं कि अपनी सैलरीज़ को ज़्यादातर तौर पर डिस्क्लोज़ नहीं करती हैं। बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं तो वो लोग कैंडिडेट टू कैंडिडेट यहाँ पर डिसाइड करते हैं कि उसको कितना सैलरी ऑफ़र किया जाना चाहिए। तो कभी भी ये लोग ज़्यादा सैलरीज़ को डिस्क्लोज़ नहीं करते हैं। ये देखिए सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंटर्नशिप है, फिर भी यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये से लेकर के पैंतीस हज़ार रुपये देने के लिए तैयार हैं। ये देखिए Software Engineer चार लाख पच्चीस हज़ार रुपये से लेकर के सात लाख रुपए तक देने के लिए तैयार हैं पर ईयर। ये देखिए Software Engineer दस हज़ार से पंद्रह हज़ार देने के लिए तैयार हैं। तो यह अब तक की देखी गई सबसे लोएस्ट सैलरी है। और यहाँ पर आप वर्क एक्सपीरियंस भी एक साल का इनको प्रेफर्ड है। तो यहाँ पर मेरे ख्याल से जो फ्रेशर लोग हैं वो जा सकते हैं। ये देखिए Software Engineer बीस लाख रुपए से लेकर के पैंतीस लाख रुपए पर ईयर देने के लिए तैयार हैं ये लोग। तो इसका तो बनता है निकालना। तो अगर डिवाइडेड बाय ट्वेल्व यानी कि पर मंथ देखा जाए तो सबसे हाईएस्ट सैलरी आपको यहाँ पर मिलेगी दो लाख इक्यानवे हज़ार छः सौ छियासठ रुपये। इतनी बड़ी सैलरी जो है वो आपको यहाँ पर मिल सकती है। तो ये और एक हाईएस्ट सैलरी हमने देखी है। इसका अगर डिस्क्रिप्शन हम देखें तो ये देखिए अभी तक इन्होंने ये नहीं कहा है कि कितना वर्क एक्सपीरियंस इनको चाहिए, यानी कि कितने साल का वर्क एक्सपीरियंस चाहिए, लेकिन डिस्क्रिप्शन खैर आप देख सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर एक पैंतालीस हज़ार रुपये पर मंथ की भी ऑफ़र है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो ये देखिए दोस्तों, opportunity software engineer aspirant internship है और ये अब तक की पाँच हज़ार सबसे लोएस्ट सैलरी देखी गई है। ये देखिए सॉफ्टवेयर टेस्ट इंजीनियर बैंगलोर के अंदर इनको चाहिए तीन लाख से लेकर के आठ लाख रुपए तक की सैलरी पर ईयर देने के लिए तैयार हैं। ये देखिए सॉफ्टवेयर क्यूए इंजीनियर पाँच लाख से लेकर के बारह लाख रुपए पर ईयर देने के लिए तैयार हैं। तो अब हम और एक डेस्टिनेशन चेंज करके देखते हैं। यहाँ से हम चलते हैं Pune की ओर, क्योंकि Pune के अंदर भी काफ़ी सारी IT firms हैं। ये देखिए यहाँ पर ट्रेनी Software Engineer चाहिए इनको, तो ट्रेनीज के लिए बारह से पंद्रह हज़ार रुपये तक की सैलरी ऑफर की जा रही है। ये देखिए software developer तीन लाख से लेकर के तीन लाख पचास हज़ार रुपये पर ईयर की सैलरी है। ये देखिए सात लाख रुपये पर ईयर की भी एक सैलरी आपको दिख सकती है। ये सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंजीनियर टेस्टिंग, ये बीस हज़ार से लेकर के पचानवे हज़ार पाँच सौ अड़तालीस रुपये पर मंथ देने के लिए तैयार हैं। देखिए फ्रंट एंड डेवलपर बाईस हज़ार से छब्बीस हज़ार तक की सैलरी। और अगर देखें तो कई सारी कंपनियां ऐसी हैं जिन्होंने अब तक अपनी सैलरी को डिस्क्लोज नहीं किया है। तो यहाँ पर फ़िलहाल Pune के अंदर इतने ही दिख रहे हैं। तो अब यहाँ से हम Mumbai भी ट्राई करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों सॉफ्टवेयर टेस्ट इंजीनियर इनको चाहिए तीन लाख रुपए पर ईयर की सैलरी ऑफर की जा रही है। ये सॉफ्टवेयर टेस्ट इंजीनियर अगेन सात लाख रुपए से लेकर के पंद्रह लाख रुपए पर ईयर। ये देखिए software developer आठ लाख से लेकर के बीस लाख तक की सैलरी और एजुकेशन आप देख सकते हैं और कितना एक्सपीरियंस चाहिए वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये देखिए software developer तीन पच्चीस तक की सैलरी जो है वो यहाँ पर ऑफ़र की गई है। ये देखिए software developer दो लाख रुपए से लेकर के छः लाख रुपए पर ईयर देने के लिए तैयार हैं, यानी कि कम से कम बीस हज़ार रुपये से लेकर के ज़्यादा से ज़्यादा पचास हज़ार रुपये तक की सैलरी यहाँ पर मिल सकती है। ये सॉफ्टवेयर टेस्ट इंजीनियर पंद्रह हज़ार से पैंतालीस हज़ार रुपये पर मंथ। ये देखिए डेवलपर एनालिस्ट चाहिए, लेकिन ये Software Engineer से थोड़ा बहुत ही मेल खाता है वैसे। ये देखिए हार्डवेयर एंड Software Engineer सात हज़ार रुपये से लेकर के बारह हज़ार रुपये पर मंथ। तो चलिए दोस्तों हमने Mumbai के अंदर के भी देख लिए हैं। तो दोस्तों अब हम शायद यहाँ पर जो है वो एक रेंज का पता लगा सकते हैं। तो दोस्तों रेंज की बात की जाए तो हमने इंटर्नशिप के लिए यहाँ पर पाँच हज़ार तक की भी सैलरी देखी है पर मंथ, तो ये लोएस्ट सैलरी है। लेकिन जो इंटर्न नहीं थे उनके लिए भी हमने दस से पंद्रह हज़ार की भी लोएस्ट सैलरी देखी हुई है। और जो हाईएस्ट सैलरी हमने देखी है वो हमने देखी है कुछ दो लाख इक्यानवे हज़ार छः सौ छियासठ रुपये। तो ये अब तक की देखी गई सबसे हाईएस्ट सैलरी है। तो आप एक बैंड का पता लगा सकते हैं कि दस हज़ार से लेकर के टू लाख प्लस की भी सैलरी आपको मिल सकती है, यानी कि काफ़ी वाइड यहाँ पर रेंज है। तो ये टोटली आपके एक्सपीरियंस के ऊपर डिपेंड करता है कौन से कंपनी के अंदर आप काम कर रहे हैं, इसके ऊपर भी ये सारी बातें जो है वो ज़रूर डिपेंड करती हैं। तो दोस्तों अगर आपका यहाँ पर एक्सपीरियंस अच्छा खासा है और कंपनी भी अच्छी है तो आपको अच्छा खासा पैकेज यहाँ पर ज़रूर मिल सकता है। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, काम का लगा है, तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।